नमस्ते, लतास किचिन में मैं लता जैन आपका स्वागत करती हूँ, आज मैं एक ऐसा स्नेक शेयर करने जा रही हूँ, जो बहुत जल्दी से बन जाता है, और टेस्टी भी है, ये स्नेक है साबुदाना फिंगर्स, इन्हें फास्ट में भी खाया जा सकता है, और रोज में भ बटन दबाईए, इस रेसिपी में मैंने 250 ml के कप को मेजर्मेंट के लिए यूज किया है, तो ये मैंने हाफ कप साबुदाना लिया है, मीडियम साइज का है ये साबुदाना, इस साबुदाने को हम एक मिक्सी ग्राइंडर में पीस लेंगे, और पीस का उसको पौडर बना ये मेरे पास चार मीडियम साइज वाइल्ड आलू है, इनको मैंने छील लिया है और अब मैंने को कद्दू कस कर लिया है, ये मैंने सब आलू को ग्रेट कर लिया है, अब एक बड़ा बाउल लेंगे और उसमें ये ग्रेटी डालू डाल देंगे, अगर आप ये फिंगर्स फास्ट के लिए बना रहे हैं, तो हम इसमें सेंदे नमक और काली मिर्च का यूज करेंगे, इसमें हम 3 by 4 teaspoon salt डालेंगे, ये मैं फास्ट के लिए नहीं बना रहे हूं, डेली खाने के लिए बना रहे हूं, तो इसमें मैं half teaspoon लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, अगर आप फा इसको भी मैं इसमें add कर दूँगी, 1 by 4 teaspoon गरम मसाला है, इसको भी इसमें add कर देंगे, जो हमने साबुदाने का पाउडर तैयार किया था, इसको भी हम इसमें add कर देंगे, सबको अच्छे से mix करेंगे, इसमें आप 1 tablespoon roasted moon falli भी कूट कर मिला सकते हैं, अब हमने इसको एक डो की तरह बना लिया है, अगर आपको ये लगता है कि डो जादा tight हो गया है, तो इसमें थोड़ा सा पानी भी, half tablespoon पानी भी हम उसमें लगा सकते हैं, आटा जादा घीला भी नहीं करना है, और बहुत बाइब नहीं, ये आलू के ऊपर भी depend करता है कि आलू कैसे है, वैसे तो ये ज़्यादा हाथो पर चिपकता नहीं है, लेकिन हम हाथो पर थोड़ा सा oil लगा लेते हैं, इस आटे को हम 4 parts में divide कर लेते हैं, यहमने इसको 4 parts में divide कर लिया, अब इस तरह इसको प्रेस करते हु हम बोल्ट के उपर रोल करेंगे हाथ में लेकर भी कट सकते हैं इसको अब हम इसको नाइफ से छोटे पीसीज में काट लेंगे ऐसे ही हम सारे आटे से पेड़ी काट लेंगे सारी पेड़िया कट गई हैं अब हाथ पर थोड़ा सा ओयल लगाते हुए चिकना करेंगे और पेड़ी लेंगे पेड़ी को ऐसे दोनों हतेली के बीच में रखकर रोल कर देंगे कुछ पेड़ियों की मैंने फिंगर्स तयाग कर ली हैं एक कड़ाई में ओयल लेंगे पुल करेंगे और को तेज गर्म होने देंगे ओयल चेक करते हैं इसके लिए हम थोड़ा सा आटा इसमें डालेंगे मिश्रन ऊपर में ऊपर आ गया है तैर का ओईल गर्म हो चुका है इनको तलने के लिए ओईल अच्छा गर्म चाहिए गैस को मीडियम डखेंगे अब हम इसमें ये फिंगर्स डाल देगे जो आपस में पोड़ा बहुत चिपक गए हैं उनको हम बाद में अलग कर देगे फिंगर्स को लाइट गोल्डन डाउन होने तब सेखेंगे फिंगर्स लाइट गोल्डन डाउन हो गई है जैस को कम कर देगे और ए प्लेट में नैपकिन पेपर लगाकर हम इनको निकाल लेगे अब कड़ाई में और फिंगर्स डाल देंगे और इनको पहले की तरह ही सेख लेगे साबुदाना फिंगर्स बनकर तयार हैं इन्हें आप किसी भी चट्नी के साथ सर्व कर सकते हैं लेकिन इनको बनाते हुए कई बातों का ध्यान दखना है एक तो जो हमारा मैटीरियल है उसको ज्यादा टाइम रखना नहीं है दूसरे ये फिंगर्स हमेशा तेज गरम ओल मे और शेकते समय भी ध्यान रखें कि गैस मीडियम रहें साबुदाना फिंगर्स देखने के लिए आपका धन्यवाद